नमस्कार, मेरा नाम है प्रभात और आप देख रहे हैं sirf samachar. और इस वक्त मैं मौजूद हूँ बनारस के महमूरगंज क्षेत्र में। आज संसद में 2022-23 का budget पास हुआ है, जिसके संदर्भ में आज हमारे साथ सर हैं जो कि बताएँगे कि budget कैसा रहा और इससे किस वर्ग को कितना फ़ायदा होगा और किसको नहीं होगा। तो आइए सर के पास चलते हैं और उन्हीं से बात करते हैं। नमस्कार सर, आपका परिचय?
मैं C A doctor Amit Agarwal, charted accountant.
Ji sir, ये जो आज budget पास हुआ है इसके बारे में बताइए।
आज जो budget फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा ने पास किया उसका दूरगामी परिणाम पड़ेगा। सबसे पहले इससे फ़ायदा हमारे बेरोज़गार लोगों को होगा। इसमें साठ लाख लोगों के लिए नौकरी का इन्होंने कहा है कि साठ लाख लोगों को नौकरी दी जाएगी। दूसरा, इन्होंने ये भी कहा है कि डेढ़ लाख पोस्ट ऑफिस को हम कोर बैंकिंग से जोड़ेंगे, जिससे किसानों को ये फ़ायदा होगा। किसान लोग जहाँ बैंक की सुविधा नहीं अवेलेबल है वह पोस्ट ऑफिस के माध्यम से वो अपना काम कर सकेंगे। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि फाइव जी स्पेक्ट्रम को भी हम इस साल से लॉन्च कर देंगे बाईस तेईस से। इसके अलावा इन्होंने अगर आम दृष्टि से देखा जाए, आयकर प्रावधान की दृष्टि से देखा जाए तो इन्होंने कोई बदलाव नहीं किया है। लेकिन इन्होंने डिजिटल फाइनेंशियल एसेट्स मतलब crypto currency के ऊपर इन्होंने कहा है कि crypto currency जो भी बिटकॉइन या कोई जो भी चल रही है उस पर हम थर्टी परसेंट से टैक्स लगा देंगे आज, मतलब फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस से। इसके अलावा इन्होंने ये भी घोषणा कर दी है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक नया crypto currency, नया डिजिटल फाइनेंशियल एसेट्स को लॉन्च कर देगा इस, इसी सालों में। तो इसका एक अच्छा परिणाम ये मिलेगा कि इससे सबसे बड़ी बात है कि डिजिटल को बढ़ावा मिलेगा, फाइव जी स्पेक्ट्रम आएगा तो डिजिटल में काम अच्छा होगा। इन्होंने यहाँ तक भी कहा है कि पर्टिकुलर लोगों को नौकरी मिलेगी और किसानों को ड्रोन की सुविधा देने की बात भी कही है कि ड्रोन से छिड़काव करेंगे तो इससे हो सकता है दो। और इसके अलावा इन्होंने मकान में भी कहा है कि अस्सी लाख मकानों का ये दो हज़ार बाईस तेईस से गठन करेंगे, जिसके लिए अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपया गवर्नमेंट ने सैंक्शन किया है।
सर, अगर आम जो मिडिल क्लास वाले हैं उसको इससे कितना लाभ है इसके बारे में?
मिडिल क्लास में ये है कि अगर इन्होंने कहा है कि एमएसएमई सेक्टर में जो स्टार्टअप चल रहा था जिसका लास्ट डेट इकतीस तीन बाईस था, उसको उन्हें एक साल और बढ़ा दिया है। पहले यह हुआ करता था कि जब स्टार्टअप में कोई दस साल के लिए प्रोजेक्ट स्टार्ट किया करता था तो इसका फ़ायदा तीन सालों में मिला करता था, लेकिन अब कोरोना काल की वजह से एक साल पूरी तरह से बर्बाद हो गया था, तो उन्होंने एक साल इसके लिए बढ़ा दिया। इसके अलावा आम आदमी को यह है कि अगर नौकरी मिल जाएगी तो उससे पुनरुत्थान अच्छा होगा, लोगों को रहने के संसाधन मिलेंगे। इसके अलावा उन्होंने यहाँ तक कहा है कि कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई नहीं हो रही थी तो डिजिटल यूनिवर्सिटी की बात कही है। इसके अलावा यहाँ, यहाँ भी बोला है कि जो हम लोग पर्वतमाला का सीरीज़ था उसमें साठ हज़ार किलोमीटर तक रोपवे भी स्टार्ट करेंगे, हो सकता है इसका भी बहुत फ़ायदा मिलेगा।
जी, इनकम टैक्स में क्या चेंजेस हुए हैं और जीएसटी में इसके बारे में?
इनकम टैक्स में देखिए, टैक्स स्लैब में तो किसी तरह का कोई चेंजेस नहीं है। इसका मतलब कि जो पुराना टैक्स टैक्स चल रहा था वही लागू रहेगा। इन्होंने खाली ये कहा है कि हम नया टैक्स रिजीम का घोषणा करेंगे। नया टैक्स रिजीम मतलब आ, हम अपने कोई भी जो टैक्स रिटर्न फ़ाइल कर रहे हैं उसको दो साल में ये अपडेट कर सकते हैं। मतलब कि किसी तरह के अगर ओमिशन या किसी तरह की गलती किसी से रिटर्न फाइलिंग करने में हो गई है तो वो अपने छब्बीस एस या अपना एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट से मिला के अगर उसमें कोई गलती है तो उसको फिर से दो साल के अंदर अंडर अपडेट कर देगा तो गवर्नमेंट किसी तरह का कोई भी उसको पैरालाइज नहीं करेगा। अगर नहीं करेगा तो उसके बाद गवर्नमेंट के पास जो होगा वो प्रक्रिया उसको चालू कर देगा। इसके अलावा इन्होंने क्या कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ को चौदह परसेंट की एन पी एस पे छूट मिला करती थी, तो इन्होंने इस इस सुविधा को बढ़ा के राज्य सरकार के कर्मचारियों को भी कर दिया है। लेकिन अगर ये प्राइवेट एम्प्लॉयज़ को भी करते तो इससे वो भी लोग भी लाभान्वित होते और एक लंबा दायरा हम लोग का हो पाता। इसके अलावा इन्होंने एक चीज़ और कर दिया है कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, पे जो हम लोग का सरचार्ज था वो पंद्रह परसेंट से फ्लैट रेट से इन्होंने सभी तरह के लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे पंद्रह परसेंट का सरचार्ज लगा दिया है, जो अभी तक नहीं था ऐसा। इसके अलावा इन्होंने ये कर दिया है कि कारपोरेट टैक्स पे जो जो सरचार्ज था वो कुछ केसेस में तीस परसेंट सैंतीस परसेंट तक हो जाएगा, इसको भी घटा के इन्होंने पंद्रह परसेंट कर दिया। और कंपनी के केस में इन्होंने कर दिया है कि मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स जो साढ़े अट्ठारह परसेंट लगा करते थे अब घट के पंद्रह परसेंट तक ही लगेंगे, जिससे कि कंपनी को राहत होगी और देश का विकास होगा। और जीएसटी की दृष्टि से देखा जाए तो जीएसटी में बहुत मेजर कोई चेंजेस इन्होंने नहीं कहा। इन्होंने कहा है कि हम रेट ऑफ टैक्सेशन में डिफरेंस करेंगे, तो इस वजह से हम लोग का ये सोचना है कि कपड़ा सस्ता होगा और चमड़ा सस्ता होगा। इन्होंने कहा है कि ट्वेंटी परसेंट टैक्सेशन लगा देंगे, जो विदेश से अम्ब्रेला मंगवाया जाता था, छाता मंगवाया जाता था, उस पर लग जाएगा। आर्टिफिशियल ज्वेलरी कस्टम ड्यूटी में टैक्सेबल हो जाएगी और डायमंड्स पे घटा के टैक्स पाँच परसेंट कर देंगे। और कोई मेजर चेंजेस का भी उन्होंने उल्लेख नहीं किया। तो ले देखिए समतुल्य budget है, इसका अब इम्पैक्ट तो आगे के साल में ही पता लगेगा कितना और कितना अच्छा होगा और कौन-कौन इस पर लाभान्वित होगा। लेकिन ले दे के आम आदमी के लिए साठ लाख अगर नौकरी सही में निकालेंगे तो सही में लाभान्वित होंगे लोग। हर परिवार का कोई ना कोई को नौकरी मिलेगी और ये देश का विकास होगा।
सर ओवरऑल आपका अगर बात की जाए budget पे तो क्या आप क्या बोलना चाहेंगे थोड़ा सा?
ओवरऑल हम लोगों को उम्मीद थी कि गवर्नमेंट काफ़ी टैक्सेशन में चेंजेस करेगा, काफ़ी अच्छा लगेगा। budget ईयर भी है, election ईयर भी है, लेकिन गवर्नमेंट ने इस तरह का कोई भी चेंजेस नहीं किया। ले देखिए इसका इम्पैक्ट दूरगामी है। ले देखिए अच्छा है budget, ऐसा नहीं है कि कोई budget ख़राब है। ये है कि इससे crypto currency पे को भी जो गवर्नमेंट ये कह रही थी कि डिजिटल करेंसी को हम मान्यता नहीं देंगे, अब उन्होंने कह दिया खुद ही लॉन्च करेंगे तो मान्यता देंगे। बाहर की करेंसी जो भी जो भी लोग लेन देन करेंगे उस पर सीधे से फ्लैट रेट से थर्टी परसेंट टैक्स लगा देगा और अगर कोई लेन देन होता है तो उस पर एक परसेंट टी डी एस भी लगा देंगे। तो ले देके अच्छा है budget, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन उम्मीदें हम लोग को कुछ ज़्यादा थी इससे। <laughs>
में जैसे आपने तो बताया कि ये फ़ायदा होगा और किनको फ़ायदा नहीं होगा या क्या इसका डिमेरिट है, इसके बारे में ज़रा बताइए।
हाँ। डिमेरिट में ये है कि देखिए, सबसे पहली बात है आयकर के प्रावधान में कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। तो अगर हम आम दृष्टि से देखें तो इसमें कोई किसी को अगर टैक्सेस में कोई चेंजेस ही नहीं होगा तो जो पुराना चल रहा था वही होगा, कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। इन्होंने दूसरा एक चीज़ ये कह दिया है कि जो आदमी रिटर्न भर चुका था और अगर किसी तरह की गलती कर चुका था, रिटर्न में अगर किसी तरह की गलती फाइल किया है तो उसको दो साल के लिए ये खोल दिया। इससे ये फ़ायदा भी है और अगर पुराने केसेस खुल जाएँगे तो इससे लोगों को नुकसान भी है कि जिसका रिटर्न फाइल हो भी चुका है, असेसमेंट भी हो चुका है, अगर उसमें गलती है तो उसको दुरुस्त कर ले, नहीं करेगा तो उसके दूरगामी परिणाम तो गवर्नमेंट पहले ही कह चुका है कि अगर गलत रहेगा तो उसके ऊपर प्रोसिक्यूट कर सकता है, आगे केसेस बढ़ेंगे। और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा तो हमको नहीं दिखता है। यही है कि इसका इम्पैक्ट आगे के सालों में मिलेगा, 2020-30 तक भी ये जा सकता है कि गवर्नमेंट का कहना है कि हर चीज़ तीन साल के अंदर होगी, वो जब लॉन्च होगा तब उस पर वो होगा। अभी तो एक विचारधारा बनी है कि ये होगा, बाकी होने पर ही ये निर्भर करता है।